हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि पाँव पर Crepe Bandage किस तरह से बांधनी चाहिए। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो डिस्कस करेंगे, जैसे एंकल पर किन किन कंडीशंस में Crepe Bandage को बांधना फ़ायदेमंद होता है। तो Crepe Bandage को एंकल पर मोच लगने के बाद जो स्वेलिंग होती है उसे कम करने के लिए बांध सकते हैं। इसके अलावा किन्हीं किन्हीं लोगों को अक्सर पैरों में सूजन रहती है, जिसे पीडल एडिमा कहते हैं। तो पीडल एडिमा में भी Crepe Bandage को पैरों की स्वेलिंग को कम करने के लिए बांधा जाता है। आगे है कि Crepe Bandage को आप दिन में ज़्यादा से ज़्यादा 11 से 12 घंटे तक बांध सकते हैं। बेहतर होगा कि इसे आप रात को खोल कर सोएं। बांध कर सोने से कंप्रेशन की वजह से पैरों में ब्लड सर्कुलेशन ठीक से नहीं हो पाएगा, तो रात को Crepe Bandage बांध कर ना सोएं। इन केस अगर आपका डॉक्टर आपको रात को भी बांधने के लिए एडवाइस करते हैं तो ऐसे में आप सोने से पहले Crepe Bandage को पूरा ढीला कर लें। तो ये थी कुछ बातें Crepe Bandage से रिलेटेड। आइए अब समझते हैं कि इसे एंकल पर किस तरह से बांधना है।
इसमें सबसे पहले एंकल को कंफर्टेबल पोजीशन पर रखिए। अब Crepe Bandage को लपेटने के लिए उसे इस तरह से पकड़िए। यही करेक्ट तरीका है पकड़ने का। अगर उल्टा पकड़कर फिर Crepe Bandage को खोलेंगे तो जो सफिशिएंट फोर्स चाहिए होती है बैंडेज को लपेटने के लिए वो आप नहीं लगा पाएंगे। तो हमेशा Crepe Bandage को इस तरीके से ही पकड़ें। अब Crepe Bandage को बांधना टोज़ के नीचे से शुरू करें। रैप करने पर टोज़ और हील को छोड़ देना है। अब बैंडेज को थोड़ा खींचते हुए सबसे पहले पंजे पर दो से तीन राउंड्स लेने हैं। इसे एंकरिंग करना कहते हैं। एंकर बनाने के बाद अब इसे एंकल के ऊपर से डायगनली यानी तिरछा ले जाना है और फिर एड़ी के ऊपर वाले हिस्से से घुमाते हुए वापस आगे लाना है। और आगे लाने पर फिर से पंजे के अराउंड डायगनली लाते हुए फिगर ऑफ एट में बैंडेज को बांधना है। बैंडेज को इस तरह से फिगर ऑफ एट की शेप में बांधने से एक क्रिस क्रॉस पैटर्न बनता है, जिससे पंजे और टखने पर सब जगह बराबर प्रेशर पड़ता है और फिर जिससे स्वेलिंग इफ़ेक्टिवली जल्दी से जल्दी ख़त्म हो पाती है। इसमें दो चीज़ों का और आप ध्यान रखें। पहला कि बैंडेज बांधने पर वो ना ज़्यादा टाइट हो और ना ज़्यादा लूज़। बैंडेज को बस थोड़ा पुल करते हुए बांधें ताकि इलास्टिक प्रॉपर्टी की वजह से बैंडेज एक कंप्रेसिव इफेक्ट पंजे पर दे पाए और फ्लूइड जिसके कारण स्वेलिंग है वो आराम से ड्रेन आउट हो पाए। और दूसरा है कि स्प्रेन कंडीशन में केवल फुट के बीच वाले पोर्शन पर और एंकल जॉइंट से चार से पाँच इंच ऊपर तक ही इस Crepe Bandage को आप बांधें।
तो एंकल पर Crepe Bandage इस तरह से क्रिस क्रॉस पैटर्न में बांधनी है और लास्ट में पिन से सिक्योर कर देना है।
अब Crepe Bandage ज़्यादा टाइट तो नहीं बंधी है, ये चेक करने के लिए दो आसान तरीके हैं। पहला, आपकी एक उंगली बैंडेज के नीचे आराम से जानी चाहिए। दूसरा तरीका है कि अंगूठे के नाखून को प्रेस करने पर जो रेडनेस है वो वापस एक सेकेंड में आ जानी चाहिए। तो अगर ये दोनों चीज़ें ठीक हैं तो इसका मतलब आपने बैंडेज को सही तरीके से लपेटा है। अदरवाइज़ अगर बैंडेज टाइट है तो इस पैर की उंगलियां दूसरे पैर की उंगलियों के कंपैरिजन में छूने पर ठंडी महसूस होंगी, उंगलियां थोड़ी वाइट लगेंगी और पंजे में भी सुन्नपन और चींटी जैसा चलता हुआ भी महसूस हो सकता है। तो काफ़ी ज़रूरी है बैंडेज बांधने पर इन सब बातों पर ध्यान देना। अगर इनमें से कुछ भी चीज़ आपको महसूस होती है बैंडेज बांधने के बाद तो ऐसे में तुरंत बैंडेज को खोल दें। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रही होगी। वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.